Indoor air pollution क्या होता है, उसके हेल्थ इफेक्ट क्या होते हैं, कौन-कौन से पॉल्यूटेंट होते हैं, वो सब हमने प्रीवियस लेक्चर में जान लिया। आज हम ये समझेंगे कि how to prevent indoor air pollution, जो घर के अंदर प्रदूषण होता है ना, उसको कैसे कम करें या कैसे रोकें। तो वही समझ लो, पहले समझा देता हूँ क्या होता है Indoor Air Pollution. घरों के अंदर ऐसा कुछ भी जो ह्यूमन हेल्थ को निगेटिवली इम्पैक्ट करता है, ठीक है ना, घरों के अंदर जो हमारी हवा होती है उसमें कुछ भी ऐसा है उसे ही बोलेंगे indoor air pollution. So indoor air pollution refers to the presence of harmful pollutant in the air inside buildings, ठीक है ना, which can negatively affect the health and well being of occupants. वो कहाँ से आ सकता है? These pollutants can come from a variety of sources including building material, जैसे आप पेंट वगैरह यूज करते हो ना, वहाँ से भी, फर्नीचर यूज करते हो, जो घरों की सफाई के लिए जो प्रोडक्ट यूज करते हो, क्लीनिंग प्रोडक्ट, वहाँ सबसे आ सकता है air pollution. साथ में खिड़कियाँ खोल दी, दरवाज़ा खोल दिया तो वहाँ से अंदर आ गया। तो ये सोर्सेज हैं जहाँ जहाँ से आ सकता है। तो ये सिर्फ बेसिक हमने बता दिया क्योंकि हमें समझाना था कि कैसे इससे निपटना है। डिटेल में जानना है कि और क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं तो प्रीवियस वीडियो फॉलो कर लें। सो how to prevent और रिड्यूस Indoor Air Pollution. पहला, वेंटिलेशन। घर में ना प्रॉपर खिड़कियां होनी चाहिए। Make sure your home has adequate ventilation to allow fresh air to circulate. जो फ्रेश एयर है वो बार बार आती जाती रहे, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि रूम पूरा बंद है कि फ्रेश एयर पास ही नहीं हो रही है, तो प्रॉपर वेंटिलेशन होनी चाहिए। विंडोज़ एंड, ठीक है ना, जो डोर्स होते हैं उनको आप ओपन कर सकते हो, जिससे कि एक एयर फ्लो इम्प्रूव हो सकता है। बशर्ते आप दिल्ली जैसे शहर में ना रहते हो। दिल्ली में अगर दरवाज़ा खोल दिया ना या खिड़की खोल दी तो वेंटिलेशन तो अच्छा होगा, लेकिन आप पोल्यूशन और ज़्यादा अंदर आ जाएगा, ठीक है ना। तो पहला है वेंटिलेशन। दूसरा, अवॉइड स्मोकिंग इंडोर। अगर आप कहते हैं सिगरेट पीते हैं या कुछ पीते हैं इस तरीके से जहाँ धुआं निकलता है तो उसको रोकिए, घर के अंदर आप मत पीजिए, ठीक है ना। अगर कोई और पीता भी है तो उसको इनकरेज कीजिए कि आप बाहर जाइए, ठीक है ना, या फिर आप छोड़ना, पीना ही छोड़ दीजिए। Use air purifiers, HEPA, high efficiency, ऐसा कुछ इनका फुल फॉर्म होता है, उनका आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है ना। वो क्या करते हैं, एयर में जो भी पॉल्यूटेंट होते हैं, air purifiers can help remove pollutants from the air, ठीक है ना। तो आप इनको, इसको खरीद सकते हैं। ये करता क्या है कि जैसे वहाँ डस्ट है आपके कमरे में, या जो पॉलन होते हैं, जो भी पराग कण जिसको बोलते हैं ना, पौधों के छोटे छोटे, या धुआं है, वो क्या करता है, उसको कैप्चर कर लेते हैं। कौन? हेपा। तो अगर आपके पास पैसे हैं, आपको लगता है कहाँ खर्च करें कहाँ खर्च करें, तो आप यहाँ खर्च कर सकते हैं, ठीक है ना। आप इन प्योरीफायर्स को खरीद सकते हैं। आगे, होम को साफ, कमरे को साफ रखिए, ठीक है ना। आप घर को साफ रखिए, हमेशा उसको साफ क्लीन कीजिए, फर्श को, कारपेट को, फर्नीचर को, बेडिंग को, सब साफ कीजिए। यानी जो सफाई आप दीपावली में करते हैं उसका बीच बीच में भी करते रहिए, ठीक है ना। सिर्फ दीपावली का वेट मत कीजिए।
तो सिर्फ जनरल सफाई नहीं, उसको प्रॉपर सफाई कीजिए घर की। मैनेज ह्यूमिडिटी, ठीक है ना। देखो होता क्या है, जब कम घर में ह्यूमिडिटी होती है ना तो बहुत ज़्यादा फंगस टाइप की जो मोल्ड या मिल्ड्यू होते हैं, आपको दिखाया था प्रीवियस वीडियो फॉलो कर सकते हैं। जब नमी होगी तो देखो चकत्ते वगैरह दीवार में पड़ पड़ जाते हैं, काले काले दाग धब्बे हो जाते हैं, तो उसे ही बोलते हैं। तो उससे क्या होता है, बहुत सारे हार्मफुल टॉक्सिन, बहुत सारे जहरीले ठीक ना पदार्थ होते हैं, वो धीरे धीरे रिलीज होने लगते हैं। तो आप ह्यूमिडिटी है उसको मैनेज कीजिए। कैसे? आप डीह्यूमिडिफायर यूज कर सकते हैं, एयर कंडीशनर यूज कर सकते हैं, जिससे कि कमरे की जो ह्यूमिडिटी है वो जो मैनेज्ड रहे, ठीक है ना। तो इसके लिए भी आपको पैसे चाहिए, ठीक है। तो आप पैसे हो तो आप इन सब का यूज कर सकते हैं। वैसे जो सस्ते डीह्यूमिडिफायर भी आते हैं, आप उनका यूज कर सकते हैं। अवॉइड केमिकल पॉल्यूटेंट्स, ठीक है ना। बहुत सारे जो हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स होते हैं, ठीक है ना, वहाँ पर ऐसे केमिकल्स यूज होते हैं जो घर के पूरा माहौल बदल सकते हैं, कमरे में जो पोल्यूशन का लेवल बढ़ा सकते हैं, ठीक है ना। तो आप कोशिश कीजिए कि उनका कम यूज हो। Many household products contain chemicals that can pollute the air, ठीक है ना, सच एज क्लीनिंग प्रोडक्ट, जो भी हम क्लीनिंग प्रोडक्ट यूज करते हैं, ठीक है ना, पेस्टिसाइड या फिर एयर फ्रेशनर, जो एयर फ्रेशनर में भी केमिकल्स होते हैं, लगता तो है कि बड़ी अच्छी अच्छी महक आ रही है, ठीक है ना, वो भी इसमें केमिकल्स होते हैं जो एक तरीके के पॉल्यूटेंट हो सकते हैं, तो आप उनका उनको अवॉइड कीजिए, ठीक है ना। इसके अलावा अगर आपको यूज करना ही है तो कुछ ऐसे मटेरियल यूज कीजिए जो कम टॉक्सिक हो, समझ गए ना। आप घर को साफ करना तो बंद नहीं कर दोगे, अभी खुद को साफ करना बंद तो कर नहीं दोगे, ठीक है ना। तो फिर आप कुछ ऐसे मटेरियल यूज कीजिए जो कम टॉक्सिक हो, ठीक है, अवॉइड केमिकल पॉल्यूटेंट। तो ये थे हमारे स्टेप्स कि कैसे हमें रिड्यूस करना चाहिए घर के air pollution को। साथ में सबसे खास बात ये जो रेडॉन गैस होती है ना, घरों में निकलती है, जो चट्टानें होती हैं जहाँ पर घर बने होते हैं, ठीक है ना, वहाँ से निकलती है। तो आप टेस्ट करवा सकते हैं, ठीक है ना। Radon is a naturally occurring gas that is enters into home through the cracks and foundations. जो हमारी क्रैक्स दरारें पड़ी होती हैं घरों में, वहाँ से एंटर करती है, नेचुरली आती है, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि इंडिया में आती है और किसी और कंट्री में नहीं आती, नहीं, ये हर जगह आपको मिलेगी। तो इसका आप टेस्ट करवा सकते हैं। अब आपको लग रहा होगा कि ये जो चीज़ें बताई जा रही हैं ये नॉर्मल जो गरीब जो घर के लोग होते हैं गांव, उनके लिए नहीं है, लेकिन फिर भी वो लोग भी कोशिश कर सकते हैं, ठीक है ना। तो आप घरों का टेस्ट करवा सकते हैं कि घर में कहीं ऐसा तो नहीं है कि रेडॉन का जो लेवल हो काफ़ी ज़्यादा हो, ठीक है ना। Test your home for radon and address any issue if necessary. तो ये वो तरीके हैं जिससे हम घर के जो घर में जो indoor indoor air pollution है उससे निपट सकते हैं, ठीक है।